सबी दर्शकों को जै महाकाली आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलोजिर पंटित नरेशनात जैसे कि आप जानते ही हैं कि इस चैनल के माध्यम से हम आपको ऐसी जानकारी प्रदान करते हैं जिससे आपको पूरा लाब हो सके सबी मूल भूत अवश्यक्ताओं को पूरा करने के लिए धन के अवश्यक्ता पड़ती है धन अर्थात लक्ष्मी लक्ष्मी के बिना तो नारायन भी अधूरे हैं तो साधारन आदमी की तो ओकाथ ही क्या है आज हम आपको स्वरन अकर्शन परियोग बताने जा रही हैं यह कल्पन नहीं हकीकत है प्रचीन काल में हमारे रिशी इन ही परियोगों से बड़े बड़े अनुष्ठान करते थे और समय समय पर राज खजाने को भरने के लिए ऐसे परियोग करवाते थे आप भी इन परियोगों में शद्दा रखकर अपने खजाने को सोने से भर सकते हो यदि विश्वाश हो तो सब संभव है आज के युग के सबी अविश्कार विश्वाश की शक्ती पर ही अधारित है जिनका आप सबी लाब उठा रहे हैं तो आज के इस परियोग के बारे में बताने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलाजर पंडित नरेशना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके साथ के बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारी आने वाली नई वीडियो सबसे पहले देख सकें और यदि आप इस वीडियो को हमारे फेस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को फोलो जरूर करें और इस वीडियो को अपने मित्रों में अधिक से अधिक शियर करें आज की जनकारी देने से पहले हम आपको पुन्हा कहना चाहेंगे कि दर्शकों इस परियोग को यदि आप कल्पना मात्र समझोगी तो यह आपकी सबसे बड़ी भूल होगी आप अपने हाथ में आए हुए पारस मनी को पत्थर समझने की भूल कर बैठेंगे तो आएए जानते हैं कैसे करना है आज का यह परियोग ब्रस्पतिवार को सुबा सनान आदी करने के बाद एक लीटर वाला पितल का नया लोटा लें और इसमें काली हल्दी गांट वाली भर दें और इसमें थोड़ा सा सोने का टुकडा भी डाल दें अब इसको पीले में बाद दें अब इस लोटे को अपने पूजा स्थान पर रखकर पीले रंग के फूल चावल हल्दी का तिलक लगाएं धूब धीप करें और एक माला ओम लक्ष्मी नारायन स्वरन अकर्षन कुरु कुरु स्वहा का एक माला जाप करें और फिर इसे अपने कैश बॉक्स में पीला कपड़ा बांद कर उस पर थोड़े से पीले फूल डाल कर उस पर इस कलश को स्थापित कर दें लेकिन एक विशेश बात का ध्यान रखें के यह किरिया गुरुवार को सूर्य उदे से बारा मिनिट में पूरी करनी है बस इतनी किरिया कर लेने से आपका खजाना अवर्ष भर सोने को अकरशित करता रहेगा तो इस पर योग को करें अपने मित्रों में अधिक से अधिक शेयर करें और अपने अनुभव को को मेंट बॉक्स में अवश्य शेयर करें यदि आपको बार बार सोना गिर्वी रखना पड़ता है तो कभी भी सूर्य अस्थ के पहने हुए सोने को ना उतारें सोना हमेशा सूर्य अस्त से पहले ही उतारना चाहिए यदि आप इस छोटी सी बात का ध्यान रखते हैं तो आपको कभी सोने पर लोन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आपका सोना बढ़ता ही रहेगा तो जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना और अधिक से अधिक शेयर करना मत भूलिए तो आज के लिए इतना ही जै महाकाली